यदि संख्या five A three seven one three से कंप्लीटली डिविजिबल है तो ए का मान बताइए। What is the value of a? Question आपको दिख रहा है, बहुत इजी है, वेरी सिंपल है। इसका करेक्ट आंसर होगा क्या? टू। टू होगा। कैसे होगा? अगर ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है साथियों तो यहां पर आंसर दो होगा। दो कैसे होगा, क्यों होगा? क्योंकि तीन का विभाज्यता नियम कहता है कि दी गई संख्या के सभी अंकों का योग अगर तीन से विभाज्य होगा तो पूरी संख्या तीन से विभाज्य मानी जाती है। इनको सबको जब आप जोड़ लेंगे तो आपको मिलेगा कि पांच तीन आठ, सात पंद्रह एक सोलह, सोलह धन ए बराबर। अब ये बताओ कि ए की जगह पर ऐसा कौन सा मान रख दिया जाए कि जो आए वो तीन से विभाज्य हो। अगर ए की जगह पर एक रखेंगे तो सत्रह आएगा, सत्रह तीन से विभाज्य नहीं होगा। दो रखेंगे तो अठारह आएगा, अठारह तीन से विभाज्य होगा, है ना। तो सबसे छोटा मान क्या हो सकता है? ए का दो हो सकता है। हेलो साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है। जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही है। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की क्लास शुरू होती है। टीचर भर्ती परीक्षा के लिए स्पेशली टारगेट बैच है ये। और हाँ, अगर आप रेगुलर पढ़ रहे हैं तो आप PVR Study ऐप में देख रहे होंगे। अगर आपसे मतलब आपको कहीं क्लिप मिल गया यूट्यूब पर या कहीं और डेमो के रूप में, तो आप PVR Study ऐप में आ जाएं। इसके पहले आपने सारे दांव पेंच पढ़ लिए थे। संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम का चैप्टर आपका खत्म होने वाला है। बहुत टाइम है अभी पेपर में, इसलिए आराम आराम से पढ़ रहे हैं, बढ़िया से एकदम अच्छे तरीके से, कोई भाग दौड़ नहीं है, जल्दी जल्दी, ठीक है। आज पढ़ेंगे विभाज्यता का नियम, ठीक है, समझ रहे हैं ना। कोई डाउट किसी को कमेंट कर दीजिए, कमेंट सबका दिख रहा है, कुछ पढ़ाई हो जाएगी तो मैं सबका नाम बोलूंगा बीच बीच में। जो बच्चे कोर्स में इनरोल हैं उन्हें मैं देखता हूं, उनका कमेंट में देखता हूं। जो नहीं इनरोल है बहुत जल्दी इनरोल हो जाए। पहले क्या करेंगे हम, दो का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाय टू। देखिए डिविजिबिलिटी रूल बाय टू क्या होता है, बहुत इजी है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट डिजिट मतलब अंतिम अंक जीरो, दो, चार, छः या आठ होता है, वो संख्या दो से कंप्लीटली डिविजिबल होती है। बहुत सिंपल है। तो कोई भी नंबर अगर आपको दिया है, अगर उसका लास्ट का अंक जो है जीरो दो चार छः आठ है तो वो दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। बस यही सिंपल सा एक तरीका है, ठीक है। लेकिन इतने में काम नहीं चल रहा होगा तो मैं आपको दिखा रहा हूं।
दिखाना का क्या जरूरत है, दो में तो मुझे नहीं लगता जरूरत है, दो आप लोग कर लेंगे ना, लास्ट अंक देखना है बस। देख लीजिए, परिभाषा लिख लीजिए जिनको लिखना है। दो से विभाज्यता नियम डिविजिबिलिटी रूल बाई टू, यदि संख्या का इकाई अंक जीरो दो चार छः आठ है तो वो संख्या दो से पूर्णतः विभाज्य होगी। जैसे उदाहरण के लिए four eight five three nine eight दिख रहा ना स्क्रीन पर, इसमें लास्ट में क्या है, नाइन एट है पहले नंबर में, इसलिए ये दो से विभाज्य है। दूसरे में देखो one seven three two five six, इसका लास्ट डिजिट सिक्स है, इसलिए दो से विभाज्य है। टू फोर थ्री फाइव जीरो में लास्ट का डिजिट जीरो है, इसलिए ये संख्या भी दो से पूर्णतः विभाज्य है। अब समझने वाला आता है मेन जो है वो तीन का विभाज्यता नियम आता है, डिविजिबिलिटी रूल बाई थ्री। ये थोड़ा समझने वाली चीज़ है, इसमें क्वेश्चन भी आपको करवा के दिखाएंगे, ये जरूरी है, ठीक है। आइए फिर एक और कोशिश करते हैं, देखिएगा प्यार से पूरा क्लास को एंड तक देखिएगा, बीच में कहीं जाना नहीं किसी को, ठीक है। चलिए साथियों, तीन का विभाज्यता नियम कहता है कि वो नंबर तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगा जिसके अंकों का योग तीन से पूर्णतः विभाजित हो, जैसे अभी शुरू में एक ट्रेलर दिखाया था, ठीक है। जैसे उदाहरण लिखिए थ्री फाइव वन टू वन, ये तो शायद अभी करवा दिया था, नहीं नहीं। अब ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है या नहीं है, इसको कैसे जानेंगे? इसको जानने के लिए साथी मेरे इनके सभी अंकों को जोड़ देते हैं। थ्री प्लस ये आपका फाइव और ये प्लस वन और प्लस टू प्लस वन, ठीक है। तो पाँच तीन आठ एक नौ दो ग्यारह एक बारह, ये मैं थोड़ा फुर्सत में अच्छा सा बना दिया हूँ। ये क्या आया ट्वेल्व ना, ट्वेल्व क्या है? ट्वेल्व भैया थ्री से कंप्लीटली डिविजिबल है। यहाँ पर कंप्लीटली डिविजिबल का मतलब ये है रिमाइंडर जीरो हो जाए, शेषफल शून्य आना चाहिए, ठीक है, समझ में आया ना। तो अब अगर आप इसको तीन से भाग करेंगे तब ये भी पूर्णतः विभाज्य है, भाग करके देख लीजिए, तीन एक कम तीन, फिर तीन एक कम तीन, बचेगा दो ही हो जाएगा इक्कीस, तीन सते इक्कीस, फिर जीरो, तीन सते इक्कीस। तीन का गुणा कर लीजिए, इसमें जो लिखा हूं एक मिनट देख लेना भाई, रुक जाओ। इसमें तीन का गुणा कर लीजिए, ये नीचे वाला आ जाएगा, तीन सते इक्कीस, तीन सते इक्कीस का एक हासिल दो, तीन एक कम तीन दो पाँच, तीन एक कम तीन, ठीक है। यानी ये क्या है, इस संख्या को तीन से भाग करने पर यह भागफल आएगा। अगला, किसी को कोई डाउट है बताइए। हाँ नाम मैं बोल देता हूँ, रुक जाइए, बहुत परेशान है आप लोग। ये सभी रेगुलर छात्र हैं जिनके नाम मैं बोल रहा हूं, जैसा कि अजय कुमार आपका कमेंट आ रहा, दिनेश केवट, अमर, प्रिया श्रीवास्तव, असफा परवीन, सुप्रिया और लालू यादव, अन्नू, अलका निगम और हरिश्याम, पंकज, मोहित सिंह, मनोज प्रजापति और राहुल शर्मा और भी तमाम बच्चे जुड़े हैं। सबका नाम बोलना पॉसिबल नहीं है, क्लास आगे चलने दीजिए।
आ, पारुल जी हाँ, क्लास रेगुलर चलती है एप्लीकेशन में, अगर आप देखिए तो रोज़ मिलती है आपको। अगर यूट्यूब पर या कहीं और देख रहे हैं तो आप ऐप में आ जाएं। पहला सवाल का जवाब दीजिए। कह रहा निम्न संख्या में ए का न्यूनतम मान बताइए। ये तब है, क्वेश्चन ध्यान से समझना, ए का न्यूनतम मान तब बताना है जब दी गई संख्या तीन से पूर्णतः विभाज्य हो। ऐसा नहीं लिखा गया क्योंकि वो पढ़ा रहे हैं तो आप लोग उतना समझ रहे हैं अभी, है ना। यदि दी गई संख्या, ये जो संख्या दी गई है five A three seven one, अगर ये तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है तो ए का मान बताना है। उम्मीद है कि सभी बता लेंगे, पक्का ना? ठीक है, बहुत अच्छे। अभी शायद इसको करवाया था ना, पाँच तीन आठ सात पंद्रह एक सोलह करवाया था, तो ए का मान क्या था? दो। सबसे शुरू में इसी को करवाया था। इसी तरीके का अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। इसमें भी आपको वैल्यू ऑफ ए फाइंड करना है। ऑप्शन भी दिया है, कोई कमेंट करेगा? रोहित विश्वकर्मा, ठीक है, बहुत अच्छे। आकाश श्रीवास्तव, ठीक है। प्रांजल सिंह ठाकुर, बहुत अच्छे, ठीक है, आप भी ऐसे ट्राई करें। इसमें कह रहा है कि अगर ये संख्या क्या है तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। बहुत सिंपल है। आइए, ये नंबर है seven three A two one, इनके सभी डिजिट को सम कर देना है, जोड़ देना है। ये आ, बहुत आसान है। सेवन थ्री टेन हो गया, टेन में टू ट्वेल्व हो गया, वन थर्टीन, यानी फाइनल में आपका थर्टीन प्लस ए आ रहा है। अब ए में ऐसा कौन सा नंबर ऐड कर दें कि जो आए वो तीन से कंप्लीटली डिविजिबल हो। भैया सिंपल सा बात है, अगर यहाँ ये का मान एक रखेंगे चौदह आ जाएगा, फोर्टीन, फोर्टीन तीन से डिविजिबल नहीं है। अगर दो रखेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा और फिफ्टीन तीन से डिविजिबल है। हमें वो संख्या लाना है कि जो टोटल आए फाइनल वो तीन से पूर्णतः विभाज्य हो। तो आप कहेंगे ऑप्शन नंबर ए सही है क्योंकि इसका मान जो है वो दो होगा। जब हम ए की जगह पर दो रखेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह तीन से पूर्णतः विभाज्य होगा। अगले सवाल की तरफ आगे बढ़िए, आपके सामने दिया गया है। जल्दी जल्दी कमेंट करिए। देखिए कमेंट के चक्कर में, फालतू वाले कमेंट के चक्कर में ना पड़िए। जब मैं क्वेश्चन करूं तब जवाब दो एक एक बंदा बंदी सभी, नहीं तो मन नहीं लगता पढ़ाने में, ऐसे मजा नहीं आती है। यूट्यूब पर ऑलरेडी ये क्लास तीन दिन चल रही है, रात के आठ बजे से, सोमवार मंगलवार बुधवार को। और ईमानदारी से आए पढ़े, सिर्फ पढ़ने वाले हैं, फालतू लोग नहीं। आंसर दे दिए सभी, ठीक है, वेरी गुड। गुंजन बहुत अच्छा, वेरी गुड। सपना कुमारी, देव जोशी और आ, इनाम खान, नंदन सैनी, ठीक है, वेरी गुड। जो बच्चे रोज जुड़ेंगे उनका कमेंट हम जरूर देखते हैं, आप टेंशन मत लीजिए, बस क्लास में डेली आइए, रेगुलर आइए, टाइम से आइए। आइए इसको भी एक कर देता हूं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताऊंगा तुरंत, जस्ट देखो भैया क्या है, नाइन और थ्री सबको हम ऐड करेंगे पहले, ठीक है, और फिर क्या है, फाइव है, फाइव भी हो गया, फिर ए, फिर वन। ये अगर तीन से डिविजिबल है तो आपका ए का मान निकालना है। सबको जोड़ लेंगे, नौ तीन बारह पाँच सत्रह एक अठारह, अठारह धन ए। अब बताओ ए भैया, ये तो वैसे पूरा हो जा रहा है, नौ एक दस, नौ उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, कुछ और हो रहा है क्या, गड़बड़ हो रहा है क्या, क्या छूट रहा है? नौ तीन बारह पाँच सत्रह एक अठारह, यही तो है, कुछ छूट रहा है क्या? नौ एक दस पाँच पंद्रह तीन अठारह, सही तो है। ए का न्यूनतम मान क्या होगा यदि ये संख्या पूरा पूरा तीन से कंप्लीटली डिविजिबल हो? दिया गए ऑप्शन में से कुछ भी सही नहीं है। ए का न्यूनतम मान आप जीरो भी रख सकते हो। क्यों जीरो इसलिए रख सकते हो क्योंकि अठारह जो आ रहा है वो कंप्लीटली क्या है, तीन से डिविजिबल है, लेकिन ए का कोई ना कोई मान तो रखना पड़ेगा, तभी तो ये संख्या डिविजिबल होगी जो दी गई है, नहीं तो ये वैसे तो डिविजिबल होगी नहीं ना भैया। हाँ, नाइन थ्री फाइव ए और वन, तो क्या होगा, जीरो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ें। एक सवाल का जवाब दीजिए, अगर five four C one two ये थ्री से कंप्लीटली डिविजिबल है तो आप सभी सी का मान बताओ जल्दी से फटाफट, ए बी या सी या डी। एनीवन कोई कमेंट करेगा बहुत जल्दी फास्ट, ठीक है, very good. Swati, Ajay Panchori, very good, Shweta, Zeeshan, Sonu Verma, ठीक है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड, इंदिरा कुमार, शिवानी कुमारी, ठीक है। ए का मान कितना होगा इसमें, ए का मान आएगा मेरे भाई कितना, दो तीन, अरे पांच चार नौ हो गया, एक दस दो बारह, अगर तीन से कटना है तो क्या होगा यार, ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है हो देखो तो, पांच चार नौ एक दस और दो बारह, कितना आया बारह। तीन से कंप्लीटली डिविजिबल करना है ना, तो बारह तो खुद ही डिविजिबल है, तो सी का मान जीरो रख सकते हो, यानी न्यूनतम मान क्या होगा, जीरो होगा। यानी अगर ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है तो सी का न्यूनतम मान शून्य होगा। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे, अभ्यास प्रश्न में सब करवाएंगे। अभी कुछ और देखिए आगे, तीन का विभाज्यता नियम खत्म हो गया। अब इसमें थोड़ा सा और सुन लीजिए। यदि दी गई संख्या का इकाई और दहाई अंक शून्य है अथवा इकाई व दहाई अंकों से बनी संख्या चार से पूर्णतः, क्या लिखा है भाई, विभाज्य होगी। एक मिनट रुकना, इन्होंने टाइप में कुछ गलत किया क्या।
हाँ, इसमें देखिए थोड़ा टाइपिंग में गलत है, सुन लीजिए क्या मतलब है जो दिख रहा है। ये चार का विभाज्यता नियम है, ठीक है। ये क्या है, चार का विभाज्यता नियम है, जिसमें कह रहा है कि यदि किसी दी गई संख्या का इकाई व दहाई का अंक शून्य है, ठीक है, चाहे तो हेडिंग लिख लीजिए डिविजिबिलिटी रूल बाई फोर, इसको मैं शुद्ध करवा दे रहा हूं, इसमें कुछ गलत है थोड़ा सा, ठीक है, सुन लीजिए, टाइपिंग में गलत कर दिया इन्होंने। यदि दी गई संख्या का इकाई और दहाई का अंक शून्य है अथवा इकाई व दहाई अंकों से बनी संख्या अथवा इकाई व दहाई अंकों से बनी संख्या चार से पूर्णतः विभाज्य है, ठीक है, इकाई व दहाई अंकों से बनी संख्या चार से पूर्णतः विभाज्य है तो पूरी दी गई संख्या चार से विभाज्य होगी, तो पूरी दी गई संख्या चार से विभाज्य होगी। यानी इकाई और दहाई का अंक शून्य आए या फिर इकाई दहाई से जो अंक बने, जो संख्या बने, वो चार से पूर्णतः विभाज्य हो, ऐसा होना चाहिए। उदाहरण देख लीजिए, एग्जाम्पल, जैसे वन फाइव नाइन, ये क्या है, दी गई पूरी संख्या चार से कंप्लीटली डिविजिबल है। क्यों, क्यों है ये चार से पूर्णतः विभाज्य? क्योंकि लास्ट का दोनों अंक शून्य है, ठीक है, लास्ट के दो अंक अगर शून्य है तो दी गई पूरी संख्या क्या होगी, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगी, ठीक है। या फिर दूसरी कंडीशन क्या कह रहा था कि यदि दी गई जो भी संख्याएं हैं, जैसे वो कुछ भी दिया गया, मान लो एक मिनट के लिए आप कुछ भी दिया गया है, लेकिन उसमें लास्ट में जो दो अंक हैं उनसे जो संख्या बन रही है, जैसे इसमें देखो 44 बन रही है, वो 4 से कंप्लीटली डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। जैसे इस पूरी संख्या अगर आप देखो तो इसका लास्ट के दो अंक से 44 बन रहा है, 44 4 से कंप्लीटली डिविजिबल है, पूर्णतः विभाज्य है, तो हम कह सकते हैं कि पूरी संख्या चार से विभाज्य है। इसमें लास्ट के दो अंक से जीरो जीरो बन रहा है, ये भी एक कंडीशन है, अगर लास्ट का दोनों अंक जीरो जीरो है तब भी दी गई संख्या चार से पूर्णतः विभाज्य होती है। जैसे एक और एग्जांपल लिख लीजिए, कुछ भी बना लीजिए आप, ये चार से विभाज्य है क्या? हाँ, 56 बन रहा है लास्ट के दो अंक से, और 56 4 से कंप्लीटली डिविजिबल है, चौदह चौका छप्पन होता है, यानी हम कह सकते हैं कि ये पूरा पूरा दी गई जो संख्या है बड़की वाली, ये क्या है, चार से कंप्लीटली डिविजिबल है। भाग दे के देख लीजिए। बात समझ में आई किसी को? कोई डाउट्स, किसी को कोई परेशानी, कोई आफत, कोई तकलीफ नहीं? ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, परेशान ना रहे बच्चे, सबका कमेंट्स मुझे दिख रहा है। आ, पूनम हंसदा, आ, निगम मिश्रा, ठीक है, सबका कमेंट आ रहा है, आ, बिल्कुल बात पक्की, आगे बढ़ें। चलिए अगला हेडिंग लिखिए, divisibility rule by five. Divisibility rule by five, पाँच का विभाज्यता नियम। साथ ही मेरे पाँच का विभाज्यता नियम बहुत आसान है। Divisibility rule by five very easy है, इसको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, लिख लीजिए। यदि दी गई संख्या के, यदि दी गई संख्या के लास्ट अंक में, यानी संख्या के लास्ट में एकदम फाइनल में किनारे पर जीरो आए या पाँच आए तो दी गई पूरी पूरी संख्या क्या होगी? पाँच से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। लिख लीजिए पाँच का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई फाइव। यदि दी गई संख्या का लास्ट का अंक जीरो या पाँच आए तो दी गई पूरी पूरी संख्या पाँच से विभाज्य होगी। उदाहरण, कुछ भी लिख लीजिए जो आपके दिमाग में आए खोपड़ी में, लास्ट में जीरो लिख दो बस। लास्ट में जीरो लिख दो मतलब ये पूरा पूरा संख्या पाँच से विभाज्य है। इसी तरह से साथी मेरे, और देखो ये भी क्या है, पाँच से पूर्णतः विभाज्य है क्योंकि इसके लास्ट में पाँच है। जीरो या पाँच में से कुछ भी लास्ट में होना चाहिए, ठीक है। समझ में आया? किसी का कोई डाउट नहीं ना? चलो एक क्वेश्चन अगर मैं आपसे पूछूं कि मेरे भाई अगर ये नंबर पाँच से पूर्णतः विभाज्य है तो इसमें डी का मान क्या हो सकता है? पहला ऑप्शन सात, दूसरा ऑप्शन तीन, तीसरा ऑप्शन पाँच और चौथा ऑप्शन नॉन ऑफ these. जवाब दीजिए फटाफट, क्या हो सकता है? पंकज सिंह, राजन यादव, ठीक है, अर्पिता यादव, मधु कुमारी, शिवानी, ठीक है, वेरी गुड। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो गूगल प्ले स्टोर से PVR study app download करके आज ही इनरोल करें, जिससे आप बेहतरीन तरीके से हमसे जुड़ पाएँ और पढ़ पाएँ। क्योंकि यूट्यूब पर जब टाइम मिलता है तभी पढ़ा पाते हैं, सप्ताह में दो तीन क्लास ही हो पाती है, एप्लीकेशन में सातों दिन क्लासें होती हैं। अब लिखिए छः का विभाज्यता नियम। देखिए चार पाँच छः हो गया ना, दो तीन का पहले ही लिख लिया। छः का विभाज्यता नियम लिखिए। लिखिए वो संख्याएं जो दो और तीन, वो संख्याएं जो दो और तीन दोनों के, दो और तीन दोनों के विभाज्यता नियम की शर्तों का पालन करती हैं, वो क्या होती हैं? छः से पूर्णतः यानी कंप्लीटली डिविजिबल होती हैं। ठीक है, समझ रहे हो ना? दो और तीन दोनों के क्या करें, डिविजिबिलिटी रूल का फॉलो करें यानी पालन करें। जैसे उदाहरण अगर मैं इसमें आपको दिखाऊं तो लिखिए, जैसे मान लीजिए आपने लिख लिया one three B one two, One three B one two. ये संख्या क्या छः से कंप्लीटली डिविजिबल है? आइए चेक करें। सबसे पहले इसमें हम दो का विभाज्यता नियम ट्राई कर लेते हैं। तो मेरे भाई ये संख्या दो से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी, क्यों? क्योंकि इसमें लास्ट का अंक क्या है, दो है, और जिस संख्या का लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ होता है वो दो से पूर्णतः विभाज्य होती है। ठीक है, अब बारी आती तीन की। तीन के लिए इनके अंकों को जोड़ा जाएगा। हम बी को लास्ट में जोड़ेंगे तो ये आपका हो जाएगा तीन एक चार एक पाँच दो सात, सात धन बी, यानी बी में कौन सा ऐसा अंक रख दें कि जो आए वो छः से नहीं, सॉरी तीन से ट्राई कर रहे हैं ना, तो बी का कौन सा ऐसा मान रखें कि जो आए वो तीन से भी पूर्णतः विभाज्य हो जाए। ठीक है, तो बी का मान दो आएगा। तो पूछा क्या था, कह रहा था कि दो और तीन दोनों से क्या हो, पूर्णतः विभाज्य होगी, तभी वो छः से विभाज्य होगी। तो क्या होगा, दो और तीन, एक मिनट, थोड़ा थोड़ा लैग कर रहा है मुझे लग रहा है। ठीक है, तो दो और तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होने के लिए क्या होगा मेरे भाई, भैया क्या होगा, ये जो नंबर दिया गया है ना, यहाँ पर बी का मान क्या होगा, दो होगा। ठीक है, तो बी का मान क्या होगा, दो होगा, जिससे कि दी गई ये पूरी पूरी संख्या छः से कंप्लीटली डिविजिबल हो, क्योंकि छः से डिविजिबल होने के लिए दो और तीन से होना जरूरी है। ठीक है, समझ में आया? जल्दी लिखिए। छः का समझ में आ गया, लिखो। जिनको लिखना है देख के लिख लीजिए, स्क्रीन पर ऊपर दिखाया जा रहा है, जल्दी करिए। जो संख्या दो और तीन से पूर्णतः विभाज्य होगी वो छः से भी पूर्णतः विभाज्य होगी। आगे बढ़ें, आदेश दीजिए, हो गया तो। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, बी का न्यूनतम मान बताइए जिससे कि संख्या जो है वो छः से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। तो बी का जो न्यूनतम वैल्यू है वो क्या हो सकता है बताओ। अभी अभी बताया था, थोड़ी सी अगर नकल करके अकल लगा लें तो कितना बेहतर होगा, कितना मस्त होगा ना। चलो भैया आगे बढ़ें। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सात का डिविजिबिलिटी रूल। भैया सात का डिविजिबिलिटी रूल थोड़ा सा अलग है, ये बड़ा अलग तरह का है, बड़ा खतरनाक टाइप का है यार। देखो क्या कहता है, सात का विभाज्यता नियम आप स्क्रीन पर देख लीजिए। इसको पढ़ने के पहले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको पढ़ना है कि किसी भी अंक को लगातार अगर छह बार पुनरावृत्ति किया जाए तो वो सात से पूर्णतः विभाज्य होगी। जैसे कोई भी अंक है अगर उसे लगातार हम क्या लिखेंगे, छह बार लिखेंगे। जैसे मान लो मैंने पाँच ले लिया तो पाँच को मैं लगातार छह बार लिखूं ऐसे, ठीक है, कितना हो गया, छह बार हो गया। थोड़ा शुद्धा लिखो इनको, कंदा नहीं। तो ये लगातार छह बार लिखा तो क्या हो गया, ये सात से पूर्णतः विभाज्य हो गया। ये ट्रिक है, ठीक है, लगातार छह बार हो तो, लेकिन हर जगह तो छह बार लगातार लिखा नहीं रहता है। फिर क्या करेंगे अभी समझाते हैं। अब मुझे इनका जो पहला वाला है उसका मान बताइए।
विभाज्यता नियम में अगर दी गई संख्या जो है उनकी सात से क्या करें, पूर्ण, कोई भी संख्या जो सात से तब डिवाइड होगी जब उनमें अंकों की पुनरावृत्ति कम से कम छह बार हो सेम। उदाहरण जैसे एक एक बार लिख दिया, दो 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 बार, छह बार, या तीन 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 ऐसे। एक चीज और ध्यान देना है, इतना ही नहीं, इनके दो सहयोगी और भी हैं। इस तरह की जो संख्याएं हैं वो ग्यारह, सैंतीस और एक सौ एक से भी पूर्णतः विभाज्य होगी। समझ में आया ना? इस तरह की जो भी संख्याएं हैं, यानी जो भी कोई भी अंक को अगर आपने छह बार लिख दिया लगातार, कोई भी अंक ले लीजिए भैया, कोई भी अंक ले लीजिए, अगर आपने इसे लगातार छह बार लिख दिया तो ये पूरी पूरी संख्या क्या होगी, तीन सात से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। लेकिन एक बात और ध्यान रहे, साथ ही साथ में ये ग्यारह, सैंतीस और एक सौ एक से भी विभाज्य हो जाएगी। ठीक है, सभी फटाफट भाग दीजिए, चाहे कैलकुलेटर में करिए चाहे जैसे करिए, करो फटाफट। चलो, जैसे मैंने लिखा दो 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 छह बार, अब इनको आप भाग करो फटाफट, सैंतीस से भाग करो, सैंतीस का पहाड़ा नहीं आता फिर भी गुड़ा उड़ा करके करो, कितना आएगा भागफल जल्दी कमेंट करो भाई। चलो एनीवन कोई भी। इसी तरह से एक सौ एक में भाग करना है, चार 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 को छह बार लिखकर, इनको भी भाग करके फटाफट भागफल दीजिए। और हाँ, ये आप सैंतीस से भी काट सकते हो, एक सौ एक से भी काट सकते हो इनको। आगे बढ़े, क्या है ध्यान से देखना, ठीक है, बिल्कुल अलग है ये। कह रहा है कि यदि टू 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 या थ्री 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 को कितनी बार लिखा जाए, मतलब इसे एक सौ दस बार लिखा जाए। आप टू टू ले लीजिए क्योंकि यहाँ पे टू टू लिखा गया है, ठीक है। इसे कितना बार लिखना है, कह रहा है कि एक सौ दस बार लिखा जाए। ऐसे दो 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 ऐसे लिखते चले जाओ। फिर उसे अगर तेरह से भाग करेंगे तो कितना शेषफल आएगा। देखिए इसको करने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। आपको पता है कि अगर ये छह बार लिखा है दो दो दो, तब तो वो तेरह से पूरा कटेगा, सात से भी विभाज्य होगा पूरा, है ना, सैंतीस से भी होगा, एक हजार एक से भी होगा, ये आपको पता है। लेकिन ये एक सौ दस बार लिखा है तो क्या करेंगे, छह बार तो है नहीं, लेकिन भैया हो एक सौ दस को छह छह बार में बांट तो सकते हो नहीं आप तोड़ तोड़ के। मान लीजिए आपके पास एक सौ दस आम है मैंगो, तो आप छह छह का जोड़ा बना सकते हो कि नहीं, छह छह एक एक टोकरी में भर सकते हो कि नहीं। मान लीजिए आपको टोकरी दे दिया गया और आप छह छह आम एक एक टोकरी में भरोगे, तो कुल मिला के कितना आम है, एक सौ दस आम है ना, तो कितना टोकरी भर जाएगी बताओ, सोचिए। अठारह छक्का छः अठे अड़तालीस, छः कम छः, चार दस, एक सौ आठ ना, यानी छः टोकरी पूरा पूरा भर जाएगी, लेकिन दो बच भी जाएगा। क्यों बचेगा ना? चलो अब मैं तरीका बताता हूँ, सिंपल है। इस तरीका का अगर आपको क्वेश्चन मिलता है कहीं तो आप सबसे पहले लास्ट वाले अंक को जो बड़ा नंबर है उसको भाग करेंगे। किससे? जिससे भाग करने को बोला गया है, तेरह से। तेरह ही बोला था ना? नहीं सॉरी, तेरह से नहीं करेंगे अभी। सबसे पहले आप इसे छह से भाग करेंगे, जो तरीका बताया हमने टोकरी बांटने वाला, वो चीज पहले निकालेंगे, फाइनल करेंगे, ठीक है। तो छह से भाग करेंगे मेरे भाई, तो ये छः कम छः घटाने पे आएगा चार जीरो छः छः छत्तीस। ये क्या हो रहा है? अच्छा हाँ, छः से भाग करना है तो फिर मैं तेरह वाला हिसाब बताया था, समझिए। छः अठे अड़तालीस, एक मिनट देखना सही जा रहा है क्या ये? यार पाँच आएगा भाई, कहाँ हो, कहाँ जी रहे हो? इसको ऐसे भी लिख सकते हो ना, ये पाँच आएगा जीरो, छः अठे अड़तालीस कितना आएगा? दो ना। आप समझना, जो यहाँ पर शेषफल आ रहा है कितना आ रहा है? दो आ रहा है ना, शेषफल दो आ रहा है। मैंने अभी क्या कहा था कि अगर आपको 110 आम दे दिया जाए, उसे छः छः आम करके अलग अलग टोकरी में पैक करना है। तो जब छः छः आम करके अलग अलग टोकरी में पैक कर दोगे तो आपकी कुल 18 टोकरियां भर जाएंगी, ठीक है। 18 टोकरियां में कितना हो जाएगा? 18 छक्का 108, यानी 108 आम भर जाएगा, 18 टोकरी पूरी हो जाएगी। लेकिन दो आम बच रहा है ना, कितना बच रहा है? दो बच रहा है। तो जितना शेषफल आ रहा है मतलब वो क्या है, उतना बच रहा है। तो साथियों जो बच रहा है उसको क्या करते हैं, अगर दो बच रहा है तो इस दो को हम दो बार लिखते हैं, दो को दो बार लिख के और उस रियल वाले नंबर से भाग करते हैं जिससे भाग करने को कहा गया था। तो तेरह एकम तेरह, ये नौ आएगा ना, ये नाइन क्या है, आंसर है। समझ में आया? इस तरह के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, बहुत आसान है। सबसे पहले कोई भी नंबर हो, जरूरी नहीं एग्जाम में दो दो ही हो, चार चार भी हो सकता है, पाँच पाँच हो सकता है इसकी जगह पे, या सात सात हो जाए, कुछ भी हो जाए। सबसे पहले आप उसे क्या करोगे, सबसे पहले आप जो सबसे बड़ी गिनती होगी लास्ट में उसको छः से भाग करोगे। फिर छः से भाग करने के बाद आपको जो मिलेगा नीचे शेषफल, अगर शेषफल क्या बचा, अगर दो बचा तो आप उस गिनती की पुनरावृत्ति दो बार करेंगे। जैसे दो का मैंने दो बार पुनरावृत्ति किया। अगर शेषफल यहाँ पर पांच बचा होता, एक मिनट, अगर यहाँ शेषफल पांच बचा होता, यहाँ लिख लो नहीं वहां गड़बड़ माना जाएगा। अगर यहाँ पांच बचा होता तो भैया, अगर पांच बचा होता तो हम तेरह से जो भाग करते ना उसको ऐसे करते, ऐसे पांच बार दो लगा के, समझ में आया ना? हाँ, पांच बार दो लगा के हम तेरह से भाग करते अगर शेषफल पांच बचा होता। समझ में आया? किसी को कोई डाउट नहीं? आगे बढ़े, चलिए, वेरी गुड।
आप पढ़ रहे हैं सात का विभाज्यता नियम, याद रखें, बोले नहीं, ठीक है, टॉपिक के आसपास रहें। तो ये तो हो गया साथियों उस तरह का प्रश्न जिसमें कोई भी एक ही अंक को अगर छह बार रिपीट किया गया है तो वो पूरा पूरा जो संख्या बन रही है वो सात से, तेरह से, सैंतीस से और एक हजार एक से भी पूर्णतः विभाज्य होगी या होती है, ठीक है, समझते चलिए। इसके अलावा अगर कोई भी दो अंक की संख्या है वो लगातार तीन बार रिपीट होती है, जैसे दो अंक की संख्या मैंने लिख लिया पच्चीस, ठीक है, अब ये लगातार तीन बार रिपीट हो रही है, मतलब पच्चीस, ऐसे पच्चीस और पच्चीस, तो ये जो पूरा पूरा संख्या बन रहा है ना मेरे भाई, ये भी क्या होता है, इस तरह की जो संख्या होती है वो भी सात से पूर्णतः विभाज्य होती है। लिख लो, इस तरह की संख्याएं भी क्या होती हैं, सात से पूर्णतः विभाज्य होती हैं। जैसे मान लीजिए मैंने पंद्रह लिखा, तो पंद्रह को आप तीन बार अगर बगल बगल में पंद्रह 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 लिख दोगे तो ये जो बनेगा वो सात से पूर्णतः विभाज्य है। इसके अलावा ये तीन, तेरह और सैंतीस से भी पूर्णतः विभाज्य है। क्या है, तीन, तेरह और सैंतीस से भी पूर्णतः विभाज्य होगी। ठीक है, जल्दी लिख लो फट से। चलिए जवाब दीजिए। यदि ये दी गई संख्या जो है वो सात से पूर्णतः विभाज्य है तो आपको यहाँ पर इस वाले हैशटैग का मान बताना है। क्या होगा, बहुत आसान है, चलो बताओ, एक बार कोशिश करो। ठीक है, राहुल मिश्रा, हम्म, कमेंट आपका आ रहा है। अनन्या पांडे, आपका भी कमेंट आ रहा है, बस क्लास पे ध्यान दीजिए। ठीक है, स्वाति कुमारी आ रहा है। कह रहा कि कोई भी संख्या अगर लगातार तीन बार पुनरावृत्ति करती है तो वो सात से पूर्णतः विभक्त होगी। चाहे करके देख लो, कोई भी संख्या अगर तीन बार, जैसे ये हो गया थर्टी सेवन, बगल में थर्टी सेवन, बगल में थर्टी सेवन, समझ में आया ना? कोई डाउट नहीं किसी को। आज कभी कभी नींद लगा है, डिस्टर्ब हो जाता है, इसलिए आप देखे होंगे बीच में कुछ हो सकता है उल्टा पुल्टा बोल दिए हूँ, हम्म, क्योंकि मैं खड़े खड़े भी सो लेता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं, जरूरी नहीं कि लेटना ही पड़े, बस आप लोग इंतजार करें तो मैं सो लूँ ऐसे ही, लेकिन आप लोग मुझे पता है भाग जाएंगे। अगला क्या कहता है क्वेश्चन देखिए, कह रहा है यदि तीन अंकों की संख्या लगातार दो बार रिपीट करे तो वो भी सात से पूर्णतः विभक्त होगी। ये भी लिख लीजिए चाहे तो, भाई दिखा दो स्क्रीन पर, स्क्रीन क्वेश्चन लिखिए जल्दी से, दिख रहा है आपको नीचे, दिख रहा है सबको, कोई डाउट नहीं ना किसी को? नहीं। चलिए अगला है, यदि कोई संख्या तीन, यदि तीन अंकों की एक संख्या दो बार रिपीट करती है, ठीक है, क्या कह रहा है फिर से एक बार सुन लीजिए। यदि तीन, कोई तीन अंक की संख्या है जो दो बार रिपीट कर रही है तो वो सात से पूर्णतः विभाज्य है। जैसे तीन अंक का रिपीट करने का मतलब ये है कि जैसे अगर तीन चार पाँच है ना, तो इसको अगर आप तीन चार पाँच और तीन चार पाँच ऐसे लिख रहे हैं बगल बगल में, तो इसका मतलब क्या है, ये सात से पूर्णतः विभक्त होगी। ठीक है, समझ में आया ना? और इस तरह की संख्याएं ग्यारह, तेरह व एक सौ एक से भी, सॉरी एक हज़ार एक से भी विभाज्य होंगी। तेरह, ग्यारह व एक हज़ार एक, इन तीनों से भी पूर्णतः विभाज्य होंगी। ठीक है, समझ में आया? किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो इस तरह से आपका ये भी खत्म होता है। क्लास नंबर आज आपका था ट्वेंटी फोर। मिलेंगे फिर अगली क्लास में। अगर किसी का कोई डाउट है तो आप बताइए। जो बच्चे डेली जुड़ते हैं मैं उनका कमेंट जरूर पढ़ता हूं, जरूर पढ़ता हूं। और जो कभी कभार आते हैं वो तो रिश्तेदार हैं अपने, हाँ वैसे काम चलाऊं बोल दिया। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। क्लास का टाइम रात आठ बजे है, कभी कभी यूट्यूब पर ये रात नौ बजे भी चलती है, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप आराम से प्यार से पढ़ सकें। ठीक है, क्लास का टाइम शेड्यूल आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको नोट कर लीजिए, छाप लीजिए फटाफट अगर आप कहीं चाहें तो, और ना चाहें तो कोई बात ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हो गया, लिख लिया सभी ने, तो बंद किया जाए। हाँ, SUPER TET ganit की क्लास PVR study Allahabad channel पर प्रत्येक रात आठ बजे से शुरू होती है और कभी-कभी ये क्लास नौ बजे से भी चलती है। आपको नज़रें गड़ा के रखना है PVR Study के Telegram channel पर, क्योंकि टेलीग्राम पे मैं सारी क्लास का लिंक बिल्कुल फ्री में भेजता हूँ। तो आज ही जाके ज्वाइन कर लीजिए। Thank you.